मंचूरियन एक ऐसी डिश है जिसे आप स्टार्टर में भी खा सकते हैं या फिर राइस या नूडल्स के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बनाना तो इसे इतना आसान है और मैंने इस वीडियो में सारे वो टिप्स बताए हैं जिससे पहली बार में रेस्टोरेंट से अच्छी वेज मंचूरियन आप घर पे बना सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से।
तो चलिए आज की सुपर टेस्टी वेज मंचूरियन की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे ना कि सब्जियों को ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये सारी सब्जियाँ मैंने Zepto से मंगवाई है। यहाँ पर मुझे मिलते हैं एकदम फ्रेश सब्जियाँ, वो भी सिर्फ 10 मिनट में। आजकल मैं मेरी सारी ग्रॉसरीज Zepto से ही मंगवाती हूँ क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं और मुझे हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ें बहुत ही आसानी से मिल जाती है। अगर आपको इस रेसिपी के इंग्रेडिएंट चाहिए तो आप टॉप राइट वाले लिंक पर क्लिक कीजिए और Zepto से मंगवा सकते हैं। यूज़ कीजिए मेरा कोड कविता टेन और पाइए फ्लैट टेन परसेंट ऑफ। तो अब हम इसमें से गोभी, गाजर और cabbage निकाल लेंगे और इसे वॉश करके ग्रेट कर लेंगे।
तो दो cup हम यहाँ पे घिसा हुआ या बारीक कटा हुआ बंद गोभी ले लेंगे, हरा प्याज का हरा वाला पार्ट ले लेंगे, गोभी ले लेंगे और गाजर ले लेंगे। इन सबको हम क्या करेंगे ना कि एक बड़े बर्तन में डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। नमक क्या करता है, सब्जियों से मॉइस्चर रिलीज़ करता है। तो नमक डाल के ना सब्जी को ऐसे मिक्स करके पाँच से सात मिनट रख दे और उसके बाद निचोड़ के हम इसका पानी निकाल लेंगे। ऐसा करने से मंचूरियन बॉल्स जो है वो अच्छे बनेंगे और तेल में खुलेंगे नहीं। तो इसे आप ढक के पाँच मिनट के लिए रख दें, तब तक हम सॉस बना लेते हैं। तो इसके लिए एक बोल में हम तीन चम्मच यहाँ पे Tomato ketchup ले लेंगे। इसके साथ हम इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच डार्क Soy sauce. साथ में ही हम दो बड़े चम्मच Red chilli sauce डाल देंगे। आप इसमें चाहिए तो शेजवान चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे डेढ़ बड़े चम्मच Green chilli sauce. अब हम इन सबको अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे ना विनेगर का इस्तेमाल अभी नहीं करना है, विनेगर का इस्तेमाल बाद में करना है। तो इन सबको अच्छे से मिक्स करके पहले से ही रख दें ताकि जब मंचूरियन बनाए ना तो आपका बहुत सारा टाइम बचे। साथ में ही हम क्या करेंगे कि दो छोटे चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे और उसमें पानी मिक्स करके इसका एक बैटर बना के रख देंगे। तो जैसे जैसे आप काम को कंप्लीट करके रखेंगे ना तो मंचूरियन बनाने में आपका टाइम भी बचेगा। और हमने ना सब्जियों को ऐसे रेस्ट करने के लिए रखा था तो उस पाँच मिनट में आप ये दो काम करके रख ले। तो पाँच मिनट यहाँ पे हो चुके हैं, सब्जियों को हमने ऐसे नमक से मिक्स किया था। अब हम क्या करेंगे कि इसे हथेलियों से निचोड़ देंगे और इसका सारा पानी निकाल देंगे। पानी निकालने से सब्जियाँ जो है वो ड्राई हो जाती है और जब आप इसके मंचूरियन बॉल्स बनाएंगे ना तो वो अच्छे से बंधेंगे। अगर आप इसे नमक डाल के ऐसे नहीं रखेंगे और इसका पानी नहीं निकालेंगे तो जब आप इसमें कॉर्नफ्लोर, मैदा वगैरह ऐड करेंगे ना तो ये जो मिक्सचर है वो बहुत गीला होता जाएगा और उस केस में आपको बहुत ज़्यादा कॉर्नफ्लोर और मैदा ऐड करना पड़ेगा और फिर आपके मंचूरियन बॉल्स में ज़्यादा मैदे का टेस्ट आएगा। तो उस टेस्ट और उस परेशानी को अवॉइड करने के लिए हमेशा जब आप सब्जियों को ग्रेट करें तो उसके बाद नमक डाल के आप इसे मिक्स करके पाँच मिनट के लिए रख दें और उसके बाद निचोड़ के इसका पानी निकाल दें।
सब्जियों को मैंने यहाँ पे ड्राई कर लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को ग्रेट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए आप इसे बारीक काट के बाद में ऐड करें। अब हम इसमें डाल देंगे मैदा और उसके साथ कॉर्नफ्लोर। तो तीन बड़े चम्मच मैदा डालें और दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर। ध्यान रहे मैदा और कॉर्नफ्लोर दोनों इसमें इस्तेमाल करना है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। फिर हम इसमें एक चौथाई छोटे चम्मच काली मिर्च का पाउडर या कुटी हुई काली मिर्च डाल दें। स्वाद को बढ़ाने के लिए यहाँ पे हम थोड़ा सा Soy sauce और थोड़ा सा Red Chilli sauce डाल देंगे। अब हम इन सबको मिक्स कर देंगे। ध्यान रहे इसे मिक्स करते वक्त आपको पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि सब्जियों में जो मॉइस्चर रहेगा ना, उसी से ये जो डो है वो आराम से बन जाएगा। ये देखिए ऐसा पानी इस्तेमाल करेंगे फिर ये सॉफ्ट हो जाएगा तो शेप अच्छा नहीं आएगा, इसलिए पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अब हथेलियों पे ऐसे थोड़ा सा तेल लगा लें और उसके बाद ऐसे डो बॉल बना लें, मतलब जो मंचूरियन के बॉल्स होते हैं ना वो बना लें। इसकी साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, जितना बड़ा या छोटा आपको बनाना है। तो यहाँ पे ये देखिए, ये हमारा एक मंचूरियन बॉल जो है वो बन के तैयार है। तो सेम तरीके से हम सारे मंचूरियन बॉल्स बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारे मंचूरियन बॉल्स बना लिए हैं। अब हम चलते हैं इन्हें तलने के प्रोसेस में। तो इन्हें तलने के लिए मैंने तेल गरम करके रखा है। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और उसके बाद ये मंचूरियन बॉल्स जो है वो इसमें डाल देंगे। ध्यान रहे तेल पहले बहुत ज़्यादा गर्म करें और उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम कर दें। चम्मच से आप इसे ऐसे घुमाते रहें। इन्हें आप हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई करें। हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे ना तो ऊपर की जो लेयर है वो फटाक से डार्क हो जाएगी और अंदर से पकेगा नहीं। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखना है, मतलब बहुत ज़्यादा गर्म तेल में आप इसे डालें और उसके बाद मीडियम फ्लेम कर दें तो ये एकदम बराबर पकेगा और खाने में भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। और हमने इसमें बहुत ज़्यादा मैदा या कॉर्नफ्लोर नहीं ऐड किया है तो ये खाने में कैसे भी अच्छा लगेगा। तो ये हमारे मंचूरियन बॉल जो है वो फ्राई हो चुके हैं, ये देखिए। तब हम इसे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ना आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। जैसे मिक्स वेज पकौड़ा होता है ना, वही वही टेस्ट आता है इसमें। बस बेसन की जगह हमने मैदा और कॉर्नफ्लोर इस्तेमाल किया है। तो इसी तरीके से हम सारे मंचूरियन बॉल्स को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा मंचूरियन जो है वो फ्राई हो चुका है, मतलब मंचूरियन बॉल्स। तब हम चलते हैं सॉस बनाने के प्रोसेस में। तो अगर आपको किसी पार्टी वगैरह के लिए बनाना है ना तो बॉल्स को पहले फ्राई करके रख ले और बाद में जब गेस्ट आए तब आप सॉस बना के उसमें डाल सकते हैं। तो सॉस बनाने के लिए एक पैन में हम दो से तीन चम्मच तेल गरम करेंगे। बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल इसमें नहीं होता है। फिर हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन, एक छोटी चम्मच हम इसमें बारीक कटी हुई अदरक डाल देंगे और इन दोनों को पका लेंगे। लहसुन का इस्तेमाल इसमें ज़्यादा करना है। जैसे ही लहसुन अदरक पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे ऐसे स्क्वायर शेप में कटा हुआ प्याज और तीनों कलर के शिमला मिर्च जो आपके पास है वो डालें। मतलब अगर आपके पास येलो या रेड शिमला मिर्च नहीं है तो आप सिर्फ हरे वाले शिमला मिर्च का इस्तेमाल करें। इसे हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च ऐसे लंबाई में कटी हुई। मिला दें इसे।
अब हम इसमें ये सॉस डालेंगे जो हमने पहले से बना के रखी है। तो अगर आप बारी बारी से सॉस डालना चाहते हैं तो वैसे डाल दें, नहीं तो ये शॉर्टकट तरीका मतलब इसमें ना मेज़रमेंट गड़बड़ हो ही नहीं सकता है। एक ही बार मिक्स करके ऐसे डाल दें। थोड़ा सा हम यहाँ पे विनेगर डाल देंगे और इसे ऐसे मिला देंगे। गैस का फ्लेम आप यहाँ पे मीडियम या फिर हाई कर दें। सॉस को पकाना नहीं होता है तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर डाल देंगे जो हमने बना के रखा है। नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल दें या कुटी हुई काली मिर्च और इसे ऐसे मिला दें। तो कॉर्नफ्लोर डालने के बाद ये जो सॉस है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे तुरंत क्या करना है कि पानी ऐड करना है। तो यहाँ पे अगर आपको ड्राई वाली मंचूरियन बनानी है तो एक कप पानी का इस्तेमाल करें और अगर थोड़ी ग्रेवी वाली बनानी है तो डेढ़ कप पानी इसमें डालें। और जैसे ही सॉस में उबाल आ जाएगा हम इसमें ये फ्राई किए हुए मंचूरियन बॉल्स डाल देंगे। ध्यान रहे सॉस को पकाना नहीं है, बस उसमें एक उबाल आने देना है और उसके बाद ये फ्राई किए हुए मंचूरियन बॉल्स डाल दें। तो ये हमारा मंचूरियन जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो गैस बंद करने से पहले इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा प्याज डाल दें और इसे ऐसे मिला के गैस को बंद कर दें। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ कि ग्रेवी की जो थिकनेस है वो कैसी है। और मंचूरियन को ना आप हमेशा गर्मा गर्म सर्व करें। आप इसे ठंडा करके खाएंगे ना तो खाने में अच्छा भी नहीं लगेगा और ग्रेवी जो है वो थिक होती जाएगी। तो यहाँ पे गैस को बंद किया मैंने और अब हम चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो आप इस वेज मंचूरियन को हाका नूडल्स के साथ खाएं या फिर फ्राइड राइस के साथ खाएं, दोनों के साथ ये परफेक्ट जाता है। और अगर आपको इसे स्टार्टर में ऐसे ही खाना है ना तो बस ये जो ग्रेवी है वो ना डालें, मतलब पानी की क्वांटिटी कम रखें और इसे ड्राई बनाएं। तो ये हमारा सुपर टेस्टी रेस्टोरेंट से भी अच्छा वेज मंचूरियन जो है वो बन के तैयार हो गया है। रेस्टोरेंट में अगर आप वेज मंचूरियन ऑर्डर करेंगे ना तो उसके जो मंचूरियन बॉल्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा मैदे या कॉर्नफ्लोर का टेस्ट आएगा, पर जब आप इसे घर पे बनाएंगे तो इस चीज़ को अवॉइड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में spring onion से इसे गार्निश कर दें और इसके बाद गर्मा गर्म आप इसे सर्व करें। तो ये हमारा रेस्टोरेंट स्टाइल वेज मंचूरियन जो है वो बन के तैयार हो गया है, जो दिखने में भी अमेजिंग लग रहा है और साथ में खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे ना मैं एक मंचूरियन बॉल को ऐसे कट करके दिखाती हूँ। तो है ना एकदम सारी सब्जियाँ ऐसे क्रिस्पी दिख रही है और जब आप इसे ऐसे इस सॉस में डिप करके खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा।
तो उम्मीद करती हूँ कि आज की ये मंचूरियन की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आज की रेसिपी में यूज़ की हुई सारे इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट और उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।